Welcome my dear students. तो बोर्ड एग्जाम की तैयारी उम्मीद है आपकी बढ़िया से चल रही होगी और इसी तैयारी को और अच्छा करने के लिए साइंस के पेपर के लिए आपको रिवीजन की ज़रूरत पड़ेगी एक्टिविटीज़ की, और उसका रिवीजन आप 10-15 मिनट में आराम से कर सकते हैं। वीडियो को फाइव, अ, टू एक्स पे, वन पॉइंट फाइव एक्स पे लगा के देखिए और पूरी एक्टिविटीज़ का रिवीजन इस वीडियो लेक्चर से आपका होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली activity है 1.1 आपकी chemical reaction and equation chapter से। तो पहले ही Activity है आपकी कि मैग्नीशियम रिबन को आपको क्या करना है, बर्न करना है। और बर्न करने से पहले क्या करना है, उसको रब करना है। तो रब क्यों करना पड़ता है, क्योंकि वो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन से क्या कर लेता है, रिएक्ट कर लेता है, ठीक है, और फिर वो फर्दर ऑक्सीडेशन नहीं हो पाता उसका, इसलिए उसको क्या करना जरूरी है, रब करना जरूरी है। तो चलिए, तो इसमें क्या होता है हम देखते हैं कि भैया जब आप मैग्नीशियम की मैग्नीशियम की ऑक्सीजन से रिएक्शन करवा देते हो, मतलब उसको जला देते हो, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड मिल जाता है आपको। क्या मिल जाता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड मिलता है। तो मैग्नीशियम ऑक्साइड जो रहता है आपका वो व्हाइट कलर का सब्सटेंस रहता है, ठीक है। तो इसका कलर भी पूछ सकता है आपको एग्जाम में, ऑब्जेक्टिव में 1 नंबर में पूछ सकता है। तो व्हाइट कलर का सब्सटेंस है। चलिए एक्टिविटी नंबर 1.2 आपके सामने है। आपको क्या करना है, आपको लीड नाइट्रेट का सॉल्यूशन लेना है, उसमें पोटे-, पोटेशियम आयोडाइड का सॉल्यूशन आपको क्या करना है, इस प्रकार से मिक्स करना है। चलिए, तो क्या होता है हम देखते हैं कि ये जो आपका लीड नाइट्रेट है, ठीक है, और पोटेशियम आयोडाइड के साथ, आयोडाइड के साथ में रिएक्शन करता है तो लीड आयोडाइड बना देता है आपका। तो ये जो लीड आयोडाइड है वो येलो कलर का सॉलिड सब्सटेंस है। जो सॉलिड सब्सटेंस है उसको क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट बोलते हैं। तो इसको येलो पीपीटी हमको देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे आपका पोटेशियम नाइट्रेट मिल जाता है। और ये रिएक्शन जो हो जाती है वो क्या हो जाती है, वो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाती है, दो बार सब्सटेंस का डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर देखने को मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक्टिविटी नंबर 1.3, ठीक है। इसमें क्या करना है, आपको जिंक के थोड़े थोड़े छोटे छोटे टुकड़े लेना है, उसमें डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक Acid आपको मिलाना है, ठीक है, और आपको बताना है कि क्या टेम्परेचर में कोई चेंज आता है आपका। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। जब आप जिंक की रिएक्शन एच टू एस ओ four से करते हैं, जो कि एक Acid है, ठीक है, तो आप क्या देखते हो, आप देखते हो कि जिंक सल्फेट का एक सॉल्ट बन जाता है आपका, और हाइड्रोजन गैस क्या हो जाती है, हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो जाती है, ठीक है। तो इसके बबल्स आपको क्या देखने को मिलेंगे, हाइड्रोजन के, हाइड्रोजन गैस के बबल्स देखने को मिलेंगे। और क्या होगा, और आप देखेंगे कि टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा, मतलब यहाँ पर हीट इवॉल्व होगी। और अगर आपको बोल दिया जाए कि हीट इवॉल्व हो रही है तो ये कौन सी रिएक्शन है, तो ये है आपकी एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। तो ये activity थी आपकी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम देखने वाले Activity 1.4, ठीक है। 1.4 activity क्या बोल रही है आपकी, कैल्शियम ऑक्साइड लेना है आपको, ठीक है, जिसको हम लोग क्विक लाइम बोलते हैं, और उसमें पानी मिलाना है हमको। क्या मिलाना है, पानी मिलाना है। तो चलिए देखते हैं क्या होता है भैया।
तो देखो, जब आप कैल्शियम ऑक्साइड को पानी में मिलाते हो तो आप क्या पाते हो, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड पाते हो और हीट आपको देखने को मिलती है, ठीक है। पुराने जमाने में घरों में क्या होता था कि चूना पोता जाता था, ठीक है, जो कि क्विक लाइम। अब चूने को आप अगर क्या करोगे, पानी में मिलाओगे तो पानी क्या हो जाता था, गर्म हो जाता था, ठीक है। और जो सब्सटेंस बचता था सी ए ओ सी, कैल्शियम कार्बोनेट, यही क्या रहता था, यही आपके वाइट वॉशिंग के काम आता है, ठीक है, ये वाइट वॉशिंग के काम आता है। तो अब आप इसमें क्या करोगे, जैसा ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, इसमें अगर आप carbon डाइऑक्साइड गैस को क्या कर लोगे, मिक्स कर दोगे, ठीक है, तो ये क्या हो जाता है, एक वा-, एक सॉलिड सब्सटेंस मिलता है जो कि क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट होता है, और ये वाइट वॉशिंग के काम में आता है, ठीक है। तो ये आपको देखना है। चलिए, ठीक है, activity पूरी लिख रखी है क्या क्या होता है। चलो activity नंबर 1.5 आपके सामने है। तो आपको क्या करना है, इसमें 2 ग्राम ऑफ फेरस सल्फेट लेना है, 2 ग्राम फेरस सल्फेट लेना है। पहले बताना है कि भैया पहले कलर क्या था, ठीक है, उसको हीट करना है, फिर आफ्टर हीटिंग क्या इफेक्ट होता है वो आपको बताना है। चलिए क्या ऑब्जर्वेशन होंगे इसके, ठीक है। तो जो इनिशियल कलर था आपका वो लाइट ग्रीन कलर था, ठीक है, ये जो फेरस सल्फेट दे रखा है, ठीक है, हाइड्रेटेड है ये, मतलब इसमें पानी का मॉलिक्यूल है, पानी का मॉलिक्यूल है मतलब हाइड्रेटेड है। अगर इसको हीट करेंगे तो भाई सिंपल सी बात है, हीट करने पर पानी तो उड़ जाएगा, पानी उड़ जाएगा और ये बचेगा एनहाइड्रस, ठीक है, एनहाइड्रस बचेगा जो कि क्या होता है, व्हाइट कलर का होता है आपका। क्या कलर का होता है, व्हाइट कलर का होता है, ठीक है, व्हाइट कलर का सब्सटेंस होता है और ये पानी क्या हो जाता है, बाहर निकल जाता है, ठीक है। अगर आप और इसको हीट दें, फर्दर हीटिंग करें तो क्या होगा भैया, ये जो आयरन ऑक्साइड है आपका, फेरस सल्फेट है, वो आपका कन्वर्ट किसमें हो जाएगा, आयरन ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाएगा। SO2 gas और SO3 gas क्या हो जाएगी, रिलीज हो जाएगी आपकी, और ये जो आयरन ऑक्साइड है वो रेडिश ब्राउन कलर का सब्सटेंस बचेगा आपका, ठीक है। तो ध्यान रखना है, पहले क्या होगा, पहले ग्रीन कलर का था, then it is converted into white colour, then further heating के बाद में ये रेडिश ब्राउन कलर का हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाउ activity नंबर 1.6, ठीक है, 1.6 क्या बोल रहा है आपको कि लीड नाइट्रेट का आपने पाउडर लिया, ठीक है, उसको आपने हीट किया और हीटिंग के बाद में क्या चेंजेस आए वो आपको देखना है। तो हीटिंग के बाद में आप क्या देखते हैं कि पहली बात तो कलर का चेंज आ जाता है, ठीक है। जो लीड नाइट्रेट होता है आपका, ठीक है, PbNO3, ये जो लीड नाइट्रेट है ये वाइट कलर का है। किस कलर का है ये? ये आपका वाइट कलर का है, ठीक है। और क्या होने लगता है, ये येलो और ब्राउन कलर का होने लगता है, ठीक है, क्योंकि ये जो आपका लीड नाइट्रेट है अब ब्रेकडाउन होगा, डिकम्पोजिशन होगा इसका, तो किस कलर में चेंज होने लगता है, थोड़ा सा येलो होगा या थोड़ा सा ब्राउन होगा। ठीक है, इसमें क्या होता है, नाइट्रोजन ऑक्साइड आपकी गैस निकलती है और ऑक्सीजन आपकी गैस निकलती है। ठीक है, और आपके पास में लीड ऑक्साइड जो है वो बच जाता है। ये किस कलर का रहेगा, आपका येलो कलर का रहेगा या थोड़ा सा ब्राउन कलर का रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए एक्टिविटी नंबर 1.7 हम लोग देखते हैं। आप देखिए 1.7 में आपने क्या देखा, 1.7 में आप देखेंगे कि किस प्रकार से वाटर का हाइड्रोलिसिस किया जाता है। ठीक है, तो आपने क्या करा, आपने दो टेस्ट ट्यूब पे, दो इलेक्ट्रोड पे क्या कर दिया, टेस्ट ट्यूब लगा दिया आपने। ठीक है, इलेक्ट्रोड क्या होता है, जिसे बैटरी के सिरे से जोड़ा जाता है। ठीक है, ये वायर से एक पॉइंट जोड़ा, अगर ये नेगेटिव है तो इसको अपन ने क्या बोल दिया, कैथोड बोल दिया। अगर ये पॉजिटिव तो इसको हमने क्या बोल दिया, एनोड बोल दिया। पॉजिटिव को बोलते हैं एनोड और निगेटिव को बोलते हैं कैथोड। अब जब हम जानते हैं कि भैया किसी भी सॉल्यूशन में अगर आप इलेक्ट्रिसिटी पास करोगे, अगर वो इलेक्ट्रोलाइट है तो it will be deviated into ions. Ion में क्या हो जाएगा, ये टूट जाएगा। तो आपका जो पानी है, जैसे ही इसमें इलेक्ट्रिसिटी हम प्रोवाइड करते हैं, ये H plus और O negative ion में टूट जाता है, या टू नेगेटिव लिख सकते हो इसको। ठीक है, तो इस आयन में क्या हो जाता है, ये ब्रेकडाउन हो जाता है। जब ब्रेकडाउन होगा तो हम देखेंगे कि हमने टेस्ट ट्यूब क्यों लगाई थी, हमने टेस्ट ट्यूब इसलिए लगाई थी कि हम उसमें गैस को क्या कर सके, कलेक्ट कर सके। भाई हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस अलग हो गई। ठीक है, एच टू ओ से हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस क्या हो गई, अलग हो गई। अब ये हाइड्रोजन कहाँ जाएगी और ऑक्सीजन कहाँ जाएगी, ये भी ध्यान रखना है आपको। तो देखिए positive always attract with negative, तो भैया हाइड्रोजन क्या है, पॉजिटिव है। हमने बैटरी का कौन सा टर्मिनल नेगेटिव लिया था, बोले सर हमने कैथोड लिया था। तो हाइड्रोजन गैस कहाँ पे जाने लगेगी, कलेक्ट होने लगेगी, हाइड्रोजन गैस कलेक्ट होने लगेगी ऑन कैथोड। ठीक है, और ऑक्सीजन जो कि नेगेटिव है, it attract towards the positive, that is anode. Anode की टूवर्ड्स क्या हो जाएगी, ये अट्रैक्ट होने लगेगी। तो एनोड पे क्या होने लगेगा, ऑक्सीजन आपका कलेक्ट होने लगेगा और ये टेस्ट ट्यूब में कलेक्शन हो जाएगा इसका। ठीक है, अगर आप ध्यान से देखें, वॉल्यूम देखें तो वॉल्यूम किसका ज़्यादा होना चाहिए, बोले सर आपने पानी को तोड़ा तो दो मॉलिक्यूल तो आपके हाइड्रोजन के बने और वन मॉलिक्यूल आपका किसका बना, ऑक्सीजन का बना। अरे भाई साहब जब दो मॉलिक्यूल हाइड्रोजन के बने तो वही सिंपल सी बात है, तो वॉल्यूम किसका ज़्यादा हो जाएगा, वॉल्यूम ज़्यादा हो जाएगा जहाँ पे हाइड्रोजन, क्योंकि दो मॉलिक्यूल है और ऑक्सीजन का सिंगल मॉलिक्यूल है, इसलिए यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर कम ऑक्सीजन रहेगी। ठीक है, तो हम देखेंगे कि कैथोड वाली जो ट्यूब है आपकी टेस्ट ट्यूब, वहां पर वॉल्यूम केस का जो रहेगा ज़्यादा रहेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए, अब जो गैस आपके पास में कलेक्ट हो गई उसको आइडेंटिफाई कैसे किया जाए कि कौन सी गैस है। तो हाइड्रोजन के आइडेंटिफिकेशन के लिए आपको क्या करना पड़ता है, पॉप टेस्ट करना पड़ती है। मतलब आप क्या करेंगे, उस टेस्ट ट्यूब के करीब, जैसे अगर ये टेस्ट ट्यूब है इसके करीब आप एक मैच स्टिक लेके आएँगे तो यहाँ पे पॉप साउंड होगा आपका, भट्ट, जैसे भट्ट आवाज आती है ना, ऐसा भट्ट से साउंड होगा जो कि बोलता है पॉप साउंड होता है वो, ठीक है। तो इस पे पता चल जाएगा कि भैया हाइड्रोजन गैस है, ठीक है। ऑक्सीजन के पास में ले जाएँगे तो ऑक्सीजन के पास में कोई साउंड नहीं होगा, लेकिन वो ऑक्सीजन की वजह से क्या हो जाएगा, वो जो मैच स्टिक है वो थोड़ी सी ब्राइटर जलने लगेगी, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक्टिविटी नंबर 1.8, ठीक है। 1.8 इसको क्या बोलते हैं, इसको ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी की रिएक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। कौन सी रिएक्शन है, अगर आप क्या करोगे सिल्वर क्लोराइड लोगे उसको सनलाइट में रख दोगे आप, ठीक है। ये सनलाइट में आपने सिल्वर क्लोराइड रख दिया है तो क्या होता है देखते हैं। चलिए, ये जो सिल्वर क्लोराइड है आपका, it break down into silver and chlorine. Silver और क्लोरीन में क्या हो जाएगा, ब्रेक डाउन हो जाएगा, ठीक है। और सिल्वर क्लोराइड का जो कलर रहेगा वो कैसा हो जाएगा, वॉयलेट ग्रे हो जाएगा या ग्रेइश पर्पल हो जाएगा, ठीक है। मतलब थोड़ा सा ग्रेइश पन आ जाएगा उसमें, ठीक है। आगे बात समझो, चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इनिशियल कलर क्या था इसका, इनिशियल कलर था इसका व्हाइट, ठीक है। ये जो व्हाइट कलर था इट कन्वर्टेड इनटू ग्रेइश, ठीक है, थोड़ा सा ग्रेइश हो जाएगा ये, ठीक है। इसको ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी की रिएक्शन भी बोलता है, क्योंकि ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में इसी प्रकार की रिएक्शन क्या होती थी, यूज हो सक-, होती थी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखिए एक्टिविटी नंबर 1.9, ठीक है। 1.9 इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है आपकी, एग्जाम में आपसे सीधा पूछा जा सकता है। आपको क्या करना है, ठीक है, दो टेस्ट ट्यूब लेना है ए और बी, ठीक है। उसमें कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन लेना है, ठीक है, और दो आयरन नेल को एक किसी टेस्ट ट्यूब में आपको डिप करना है 20 मिनट के लिए, और उस 20 मिनट के बाद में क्या इफेक्ट होगा वो आपको बताना है। चलिए, तो ये आपको डायग्राम देख सकते हैं आप। चलिए अब देखें क्या होता है। आपने क्या लिया था, एक टेस्ट ट्यूब ली थी ए, एक टेस्ट ट्यूब ली थी बी। इसमें क्या कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन रखा था दोनों में आपने, ठीक है। इसके बाद में एक टेस्ट ट्यूब में आपने कुछ भी नहीं करा था, दूसरे टेस्ट ट्यूब में आपने क्या करा था, आयरन की नेल डाल दी थी, ठीक है, आयरन की नेल आपने डिप कर दी थी। चलिए, तो जब आप टेस्ट ट्यूब ए देखते हैं तो उसके कलर में कोई चेंज नहीं होता है। अच्छा, कलर कौन सा रहता है कॉपर सल्फेट का, तो कॉपर सल्फेट का ये डायग्राम में आप देखने, देख रहे होंगे, ये ब्लू कलर का सॉल्यूशन जो रहता है वो कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन रहता है। जब आप क्या करते हैं, इस टेस्ट ट्यूब बी में अगर आप क्या कर देते हैं, आयरन की नेल डाल देते हैं, ये जो आयरन नेल है ये वाली आपने डाली थी, आयरन नेल डाल देते हैं, तो ये जो ब्लू कलर रहता है, ठीक है, ये डिसअपियर हो जाता है।
टेस्ट ट्यूब बी में ये जो कलर रहता है वो डिसअपियर हो जाता है, फेड हो जाता है, ठीक है। अब क्या करा आपने, आपने देखा कि अगर मैं आयरन नेल का क्या करूँ, ऑब्जर्वेशन करूँ, तो जो मैंने iron nail copper sulphate solution में डिप करी थी, ठीक है, it is converted into reddish brown, ठीक है, उस पर रेडिश ब्राउन एक कोटिंग आ जाती है जो कि क्या होता है, कॉपर की कोटिंग होती है उस पर, ठीक है, और जो अनडिप करी थी वो भैया उस पर कोई चेंज ही नहीं रहेगा, वैसे ही रहेगी, ठीक है। तो ये किस इक्वेशन का आपका एग्जाम्पल है, तो इट इज डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है, ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। क्यों? क्योंकि भैया आयरन ने क्या करा, कॉपर को क्या कर दिया, डिस्प्लेस कर दिया, ठीक है, आयरन ने कॉपर को क्या कर दिया, डिस्प्लेस कर दिया, क्योंकि iron is more reactive than copper, तो इसने क्या बना दिया, आयरन सल्फेट बना दिया और ये कॉपर अलग हो गया आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो एक्टिविटी नंबर 1.10 आपके पास में आपको करना यह है कि 3 एम एल आपको सोडियम सल्फेट लेना है एक टेस्ट ट्यूब में और उसमें आपको बेरियम क्लोराइड का सॉल्यूशन मिलाना है, ठीक है। तो देखते हैं इसको आपको ऑब्जर्व करना है क्या होता है। चलिए, तो आप क्या पाएँगे कि भैया आपने क्या करा, बोले सर सोडियम सल्फेट का सॉल्यूशन लिया एक वस और बेरियम क्लोराइड का सॉल्यूशन लिया एक वस, ठीक है, it is converted into NaCl, ठीक है, and there is a white precipitate substance, ठीक है, व्हाइट प्रेसिपिटेट मिलता है आपको जो कि क्या रहता है, बेरियम सल्फेट का रहता है। तो ये रिएक्शन कौन सी हो जाएगी आपकी, ये रिएक्शन प्रेसिपिटेशन रिएक्शन हो जाएगी या डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाएगी। दो बार डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, एक बार सोडियम का हो रहा है यहाँ पे क्लोरीन के साथ में और बेरियम का हो रहा है किसके साथ में, सल, सल्फर, सल्फेट के साथ में आपका, ठीक है। तो ये बेरियम सल्फेट पूछ लेता है आपको, व्हाइट कलर के प्रेसिपिटेट रहते हैं, व्हाइट पीपीटी रहते हैं और ये सॉलिड सब्सटेंस रहता है आपका। चलिए एक्टिविटी 1.11 हम देख रहे हैं। हमको क्या करना है कि कॉपर का पाउडर रखना है चाइना डिश पे और उसको क्या करना है, हीट करना है। ये डायग्राम में आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। भाई साहब कॉपर का ऑक्साइड, ऑक्साइड से रिएक्शन कराओगे, मतलब इसको अगर हीट करोगे आप तो क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन हो जाएगा इसका। It is converted into copper oxide, it is converted into copper oxide. तो भैया कॉपर सबको पता है कि रेड कलर का रहता है, ठीक है, थोड़ा सा रेडिश रहता है, ठीक है, जलाओगे जब थोड़ा सा रेडिश जलेगा उसके बाद में ये कॉपर ऑक्साइड बन जाएगा, which is white, sorry which is black in colour. किस कलर में आ जाएगा ये, ये ब्लैक कलर में आ जाएगा आपका, ठीक है, उसकी सरफेस पे। क्यों? क्योंकि ये कॉपर ऑक्साइड बन गया आपका, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। चलिए तो हम लोग क्या देखने वाले हैं, आप चैप्टर 2 से आपके एक्टिविटी देखने वाले हैं। एक्टिविटी 1.1 आपको क्या दे रखा है, आपको बेसिकली कुछ एसिड्स दे रखे थे, H C L, H N O three, H two S four और कुछ base दे रखे थे। उसमें आपको बताना था कि भैया ब्लू लिटमस पेपर लो तो क्या हाल होता है और रेड लिटमस पेपर लो तो क्या हाल होगा।
किसी की इच्छा फिनिफ्थलिन लेने की है तो फिनिफ्थलिन ले लो, और किसी की इच्छा मिथाइल ऑरेंज लेने की तो मिथाइल ऑरेंज लेने की ले लो, ठीक है। बेसिकली ये जो चार सब्सटेंस मैंने आपको बताया these are indicators, ठीक है। इंडिकेटर्स क्या करते हैं, इंडिकेट करते हैं कि which one is acid, which one is base, ठीक है। तो भैया ब्लू लिटमस पेपर आप सभी, सभी को पता है, ठीक है। अगर Acid में उसको डिप करेंगे तो it converted into red, blue litmus paper red हो जाएगा और base में कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। दूसरी बात, बोले सर अगर रेड लिटमस पेपर ले लूँ और Acid में डुबा दूँ, ठीक है, तो क्या होगा? बोले भैया कोई कलर चेंज नहीं होगा, ठीक है। और वही अगर base के साथ में किया जाए तो base बोलेगा बेटा एक काम करो ब्लू कर दो आज, ठीक है, तो ब्लू हो जाएगा। चलो भाई फिनिप्थलिन क्या होता है भैया, फिनिप्थलिन जो होते हैं वो Acid में कलर लेस रहते हैं, Acid में कोई कलर नहीं रहता, लेकिन base में क्या हो जाता है, base में आपका फेवरेट कलर वो पिंक हो जाता है। क्या हो जाता है, पिंक हो जाता है आपका, ठीक है। चलो भाई मिथाइल ऑरेंज में क्या हो जाएगा, मिथाइल ऑरेंज जो रहेगा Acid के प्रेजेंस में वो रेड हो जाएगा, ठीक है, और base में क्या हो जाएगा, base में हो जाएगा येलो, base में क्या हो जाएगा, येलो हो जाएगा। तो ये activity आपको ध्यान रखना है, ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आ सकता है, पूछ लिया जाता है। दूसरा 2.2 में, ठीक है, 2.2 भी इंडिकेटर से रिलेटेड है, वो है ऑलफैक्ट्री इंडिकेटर्स। ऑलफैक्ट्री इंडिकेटर्स क्या होते हैं कि जिन पे अगर Acid और base की रिएक्शन हो तो वो ऑर्डर प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। ऑर्डर क्या रहेगा उसका, ठीक है, मतलब स्मेल कैसी करेंगे वो, ठीक है। तो भैया वनीला एक्सट्रैक्ट, ऑनियन और क्लोव ऑयल जो रहता है वो आपके ऑलफैक्ट्री इंडिकेटर्स में आते हैं, ठीक है, ठीक है। वनीला एक्सट्रैक्ट में प्लीजेंट Acid में होती है और ऑर्डरलेस होता है base में, base में कोई भी स्मेल नहीं रहती, ऑर्डरलेस रहता है, ठीक है। ऑनियन क्या रहता है, Acid, अगर ऑनियन पील पे अगर Acid लगा दोगे तो आप तो पंजेंट स्मेल आएगी आपको, ठीक है, और base में थोड़ी सी माइल्ड रहेगी वो, ठीक है। क्लोव ऑयल में क्या होता है, Acid के साथ में स्पाइसी स्मेल आती है थोड़ी सी आपको, ठीक है, और क्या होता है स्वीट और वार्म हो जाती है base में, ठीक है, थोड़ी सी स्वीट आएगी आपको और हल्की हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो भैया एक्टिविटी नंबर 2.3 आपसे पूछ रखा है, ठीक है। क्या बोल रहा है, बोला कि भैया एक काम करो, सल्फ्यूरिक Acid मिलाओ और उसमें जिंक के थोड़े से टुकड़े मिला दो, ठीक है, तो क्या होगा आपको, ठीक है। तो जब भी आप क्या करते हैं, जब भी आप Acid की रिएक्शन मेटल से कराते हैं, ठीक है, तो आपका सॉल्ट बनता है और हाइड्रोजन गैस आपकी इवॉल्व हो जाती है, ठीक है। उसके बाद में उसने क्या बोला, उसने बोला कि भैया सोप सॉल्यूशन में भी मिला के देख लो इसको क्या होता है, जरा हमको बता दो, ठीक है। चलो तो हम लोग देखते हैं कि क्या होता है। चलो भैया ठीक है, तो पहले आपने क्या करा, आपने देखा कि भैया आपने Acid मिलाया आपने, जैसे कि ये जेड एन है, ठीक है, जिंक और सल्फ्यूरिक Acid मिला दिया आपने, तो Z N S O four एक सॉल्ट बन गया, मैंने अभी आपको बताया। Then hydrogen gas क्या हो गई, रिलीज हो गई, ठीक है। इस हाइड्रोजन गैस की वजह से क्या हो जाएगा, टेस्ट ट्यूब में थोड़े से क्या आने लगेंगे, बबल्स आने लगेंगे, ठीक है, बबल्स आने लगेंगे, ठीक है। चलो फिर क्या होता है, और सल्फ्यूरिक Acid में वो क्या हो जाएगा, जिंक डिजोल्व हो जाएगा, ठीक है। अगर सोप सॉल्यूशन में अगर आप करो, सोप क्या होता है भैया, base होते हैं, आपको पता ही है, ठीक है। सोप सॉल्यूशन क्या होता है, base होते हैं, तो सोप सॉल्यूशन में भी क्या हो जाएँगे, बबल होंगे, ठीक है। और ये जो होगा वाटर में डिजोल्व नहीं होगा, ठीक है, क्या नहीं होगा, हाइड्रोजन गैस इसमें जो निकलेगी वो वाटर में डिजोल्व नहीं होगी जनरली, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ओके आगे बढ़ते हैं। तो भैया अगर बर्निंग कैंडल उसके पास लेके जाओ, किसके पास भैया, टेस्ट ट्यूब के पास में, इसमें से हाइड्रोजन गैस निकल रही थी आपकी, ठीक है। तो क्या होगा भैया, फिर से वही बोलता हूँ, अभी बताया थोड़ी देर पहले, पॉप साउंड होगा, ठीक है। पॉप साउंड बोले तो भट्ट से आवाज आएगी, ठीक है, क्योंकि हाइड्रोजन क्या है, फ्लेमेबल है। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक। तो अगर आप क्या करो कि भैया बोला आपने अभी H two S O four लिया था, अगर एच सी एल लोगे, एच एन ओ थ्री लोगे तो क्या होगा, तो बोलना भैया वही काम होगा, हाइड्रोजन गैस निकलेगी, ठीक है। चलो अगर बोले एसिटिक Acid ले लिया जाए, जो कि थोड़ा सा आपका क्या होता है, वीक Acid होता है, ठीक है, तो वीक Acid होगा तो क्या होगा, बोले थोड़ी सी कम हाइड्रोजन निकलेगी, सिंपल सी बात है, डरने वाली बात ही नहीं है। चलो आगे बढ़ दिया जाए। चलो भाई अब क्या किया जाए भैया, पहले हमने क्या करा था, जिंक की रिएक्शन H two S O four से कर दी थी, बोले तो Acid से कर दी थी। नाउ इस जिंक की रिएक्शन जरा base से कर दो, जरा base क्या ले लें, बोले सर एन ए ओ एच ले लो, ठीक है। तो base से कर दी, तो एन ए ओ एच की जिंक से रिएक्शन करी तो क्या बना ये, ये जो सब्सटेंस बना आपका N A two Z N O two, it is sodium zincate, ये सोडियम जिंकेट है और इसमें भी क्या होगा, हाइड्रोजन गैस क्या हो जाएगी, निकलने लगेगी, ठीक है। तो भैया एक विशेष ध्यान रखना है क्या कि ये जो प्रक्रम है, ये जो क्रिया है, ये सभी के साथ में नहीं होती है, ठीक है। जरूरी नहीं हर मेटल के साथ में जाए, कुछ मेटल के साथ में होगी, कुछ मेटल में क्या है, एक जिंक भी है जो इससे रिएक्शन कर जाता है, बाकी नहीं होता है। चलो आगे बढ़ जाएं। तो एक्टिविटी नंबर 2.5 आपके पास में है, ठीक है। बोले क्या कि बोले सर सोडियम कार्बोनेट ले लो और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट ले लो आप किसी टेस्ट ट्यूब में, ठीक है, और उसमें एच सी एल मिला दो जरा, तो बताओ जरा क्या होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
है ना। तो क्या करा अपन ने, बोले सर सोडियम कार्बोनेट और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, जिसको सोडियम बाइकार्बोनेट भी बोला जाता है, उसको हम लोग क्या करते हैं HCl से रिएक्ट करा दे। तो भैया प्रोडक्ट तो दोनों में सेम मिलेगा, क्या बनेगा, बोले कि NaCl बोले तो एक सॉल्ट मिलेगा, carbon डाइऑक्साइड गैस रिलीज होगी और हाइड्रोजन, सॉरी, और क्या मिलेगा आपको, वाटर मिल जाएगा आपको, ठीक है। ये ऐसा हो जाएगा अलग अलग, ठीक है। पहले केस में भी यही होगा, दूसरे केस में भी यही होगा, ठीक है। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट HCl से रिएक्शन करता है तो NaCl बोले तो सॉल्ट बनता है आपका, carbon डाइऑक्साइड, और फिर ये पानी निकल जाएगा आपका, ठीक है। अब क्या होता है, ये carbon डाइऑक्साइड गैस जो मिली है आपको, ठीक है, इसको आपको क्या करना है, इसको आपको लाइम वाटर में क्या कराना है, पास कराना है, ठीक है। इसको लाइम वाटर टेस्ट भी बोलते हैं। जब लाइम वाटर टेस्ट होती, मतलब लाइम वाटर में carbon डाइऑक्साइड को क्या किया जाता है, जब पास करा जाता है तो आप क्या देखते हैं कि carbon डाइऑक्साइड और लाइम वाटर बोले तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। पहले क्या होता है कि कैल्शियम ऑक्साइड में आप पानी मिला देते हो तो it is converted into calcium hydroxide, ठीक है। ये आपका क्विक लाइम से सिलेक्ट लाइम बन गया आपका, ठीक है। अब इसमें अगर आप CO2 मिला दो, ठीक है, CO2 मिला दो तो एक आपको सॉलिड सब्सटेंस मिलेगा, जो कि मैंने आपको पहले बता रखा है। ये सॉलिड सब्सटेंस किस काम में आता है, वाइट वॉशिंग के काम में आता है। भैया पुराने जमाने के लोग, ठीक है, प्लास्टिक पेंट वगैरह तो नहीं लगा पाते थे एशियन वाला, तो क्या करते थे, बाल्टी लाया, उसमें चूना घोला और लगा दिया, दीवार पे वाइट वॉश कर दिया। तो वो क्या होता था, कैल्शियम कार्बोनेट होता था। ये क्या होता था, जैसे कि आपने क्या करा, आपने इस चूने को घोला पानी में और दीवार पे रख दिया। अब जब क्या करता है ये, जब सूख जाएगा पूरा, ये जो पानी है इसका उड़ जाएगा, ठीक है, पानी अगर उड़ जाएगा पूरा तो ये सॉलिड बन जाएगा एक, ठीक है। और ये सॉलिड क्या होता है, ये एकदम चमक देता है आपको, ठीक है, वाइट वॉशिंग के लिए जो चमक चाहिए रहती है वो चमक देता है, ठीक है। बोले कोई दिक्कत नहीं। बोले सर अगर इसी सॉल्यूशन में, ये जो कैल्शियम कार्बोनेट बना है आपका पानी के सॉल्यूशन में, अगर इसमें और carbon डाइऑक्साइड मिला दे तो क्या होगा? तो बोले भैया और carbon डाइऑक्साइड मिला दोगे तो कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बन जाएगा आपका, जो कि क्या हो जाता है, सोल्यूबल होता है पानी में, जो कि क्या होता है, सोल्यूबल होता है पानी में, ठीक है। तो ये हो जाएगा, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, कैल्शियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, कैल्शियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं। चलो आगे बढ़ा जाए। बोला सर 2.6 activity क्या बोल रहा है, देखो भैया डाइल्यूट NaOH solution ले लो, ठीक है, उसमें फिनोफ्थेलिन डाल दो दो बूंद, ठीक है, कलर में बताओ क्या होगा। फिर बोले फिनोफ्थेलिन डाला और उसके साथ में क्या कर दो, HCl को ऐड कर दो, ठीक है, तो क्या होगा, क्या कार्यक्रम होगा वो आपको बताना है। चलो भाई पहले बताया था क्या कि भैया कि NaOH जो है वो है base आपका, ठीक है, NaOH क्या है, base है। और base में अगर आप फिनिप्थिलिन मिलाते हो तो it is converted into pink colour, pink colour में कन्वर्ट हो जाता है। और Acid में क्या रहता है ये, बोले सर Acid में तो इसका कोई कलर नहीं रहता, ठीक है। तो क्या होता है, जब आप इनिशियली क्या करते हो, NaOH को जब मिलाते हो तो पिंक कलर होने लगता है धीरे धीरे। फिर आप क्या करते हो, पहले NaOH डाला, फिर HCl डाला, तो जब आप HCl डालते हो तो पिंक कलर क्या होने लगता है आपका, फेड होने लगता है, ठीक है, जाने लगता है। फिर आपने थोड़ी देर बाद फिर NaOH डाला तो फिर थोड़ा सा पिंक कलर, फिर HCl डाला तो फिर फेड होने लगा। तो ये कार्यक्रम चलते रहता है, ठीक है। इसका मतलब क्या कि अगर HCl और NaOH मिलाओगे आपको तो क्या मिलते जाएगा आपको, NaCl मिलेगा, बोले तो एक सॉल्ट मिलेगा। क्या मिलेगा, सॉल्ट मिलेगा। और ये क्या मिलेगा आपको, यहाँ पे वाटर मिल जाएगा, ठीक है। मतलब ये क्या हो गया, HCl acid हो गया और ये base हो गया आपका। तो Acid और base ने रिएक्ट करी तो क्या बना, सॉल्ट बना। और इसी को क्या बोलते हैं आप, इसी रिएक्शन को बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। आप क्या करते हो, आप Acid और base को जब साथ में मिलाते हो तो दोनों एक दूसरे का क्या कर देते हैं, इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर देते हैं। इसी रिएक्शन को क्या बोलते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बोलते हैं। चलो आगे बढ़ा जाए। चलो 2.7 activity हो गई है आपके पास में। क्या बोले सर, बोले सर कॉपर ऑक्साइड ले लो आप, मतलब ठीक है। बोले सर इसमें डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक Acid मिला दो, ठीक है, और कलर का ध्यान दो जरा, क्या होगा, मतलब ठीक है। तो भैया देखो, तो ये जो कॉपर ऑक्साइड है इसमें अगर आपने HCl मिलाया तो CuCl2 बनेगा आपको, कॉपर क्लोराइड बन जाएगा आपका, ठीक है। और पानी आपका क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो CuCl2 है इसका कलर क्या रहता है, इसका कलर रहता है भाई साहब ब्लू थोड़ा सा रहता है और थोड़ा सा ग्रीन रहता है, ठीक है। ब्लू ग्रीन कलर का सब्सटेंस आपको मिल जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, 2.8 activity लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। आपको क्या करना है, बोले सर ग्लूकोज ले लो, एल्कोहल ले लो, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक Acid ले लो और सल्फ्यूरिक Acid ले लो, ठीक है। और इनमें अगर आप क्या करो कि आप बैटरी से इसमें मतलब एक एक करके इनमें क्या करो, करंट फ्लो करने की कोशिश करो, ठीक है। तो आपके पास में क्या होता है, चलिए तो क्या होगा भैया, तो भैया भैया सिंपल सी बात है कि जो सॉल्यूशन इलेक्ट्रोलाइट्स रहेंगे उसमें करंट क्या हो जाएगा, फ्लो हो जाएगा, और जो नॉन इलेक्ट्रोलाइट रहेंगे उसमें करंट फ्लो नहीं हो पाएगा। तो सिंपल सी बात है, Acid और जो अल्कलीज रहते हैं, ठीक है, ठीक है, base रहते हैं, वो क्या हो जाते हैं, वो कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी, मतलब वो होते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स, ठीक है। और कुछ इलेक्ट्रोलाइट नहीं रहते हैं, बोले कि ग्लूकोज लिया था सर आपने, एल्कोहल लिया था, तो अगर पानी का सॉल्यूशन करोगे उसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करोगे तो भैया ये इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो नहीं करवा पाएंगे, ठीक है, ये नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़ता जाए।
चलो भैया आगे बढ़ा जाए। क्या बोल रहा है आपको, activity में बोल रहा है कि भैया एक ग्राम सॉलिड NaCl लिया मैंने ठीक है, है ना, और क्या करो उसके साथ में, और clean and dry test tube लो, उसमें भर दो उसको, ठीक है, और उसमें क्या करो, कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक Acid डाल दो उसमें, ठीक है, और ये कार्यक्रम करो, गैस वैस निकलेगी, बताओ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, आगे बढ़ो। चलो देखो एक कलरलेस गैस निकलेगी। आपने आपने क्या करा था कि NaCl लिया था, उसमें H2SO4 मिलाया, ठीक है, तो एक गैस मिलेगी जो कि HCl की गैस होगी, ठीक है, जो कि क्या है आपका एसिडिक है। अब इसमें आप क्या करोगे कि लिटमस पेपर को डिप करोगे, ठीक है, आपने एक बार क्या करा, ड्राई लिटमस पेपर लगा दिया, ठीक है, ड्राई बोले तो सूखा, सूखा लिटमस पेपर लगा दिया तो कोई दिक्कत नहीं आई इसमें, ठीक है, कलर ही चेंज नहीं कर पाया। फिर आपने क्या करा, बोले एक काम करता हूँ गीला करके लाता हूँ, तो आपने ब्लू लिटमस पेपर लिया और उसको गीला कर दिया, तो आप देखेंगे जो HCl की गैस निकल रही थी, जैसे ब्लू लिटमस पेपर पर पड़ती है, चूंकि ये तो गीला था, तो गीला था तो क्या हो जाएगा, अब रेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रेड हो जाएगा। क्यों रे बेटा, क्योंकि जो सॉल्यूशन है उसी में क्या होता है, इसका कलर रेड होता है। HCl का अगर सॉल्यूशन रहेगा तभी वो रेड कर पाएगा। चलो ठीक है, तो इस प्रकार से हो जाता है। HCl मिलाया आपने, H2O पानी मिला, तब क्या हो जाएगा, ये आयंस में डेविएट हो जाएगा, और आयंस में डेविएट हुआ इसकी वजह से उसने कलर चेंज कर लिया, ठीक है। अगर यही कार्यक्रम आप NaOH के साथ करोगे, base के साथ में करोगे तो क्या होगा, बोले सर Na plus और OH माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा, और ये भी क्या करेगा, ये रेड वाले जो लिटमस पेपर लिया आपने उसको ब्लू कर देगा ये, ठीक है। बट शर्त है, क्या शर्त है, बोले सर ड्राई नहीं लेना आपको, क्या नहीं लेना, ड्राई नहीं लेना, वेट ले लेना। चलो आगे बढ़ते हैं, activity नंबर 2.10, ठीक है भैया, 10 एम एल वाटर लो बीकर में, उसमें कंसंट्रेटेड H2SO4 डाल दो, ठीक है। तो भैया क्या होगा, तो देखो क्या होगा कि ये हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है, कौन सी रिएक्शन है, हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। जब भी आप क्या करोगे, Acid में अगर पानी मिलाओगे तो उसको केयरफुली मिलाना, क्यों रे बेटा, क्योंकि हीट जनरेट करता है वो, हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, इसलिए धीरे धीरे पानी मिलाया जाता है। चलो चलो रे भैया 2.11 पे आ जाओ, activity नंबर 2.11, ठीक है, सलाइवा बिफोर मील, ठीक है, खाना खाने के पहले सलाइवा कैसी रहती, कलर में क्लियर रहती है आपकी, ठीक है, उसका पीएच क्या रहता है, 6.2 से 7.4 रहता है, जो कि स्लाइटली एसिडिक रहता है। बोले सर अगर मैं खाना खा लूँ उसके बाद में मैं अपनी सलाइवा को चेक करूँ तो क्या होगा, मैंने बोला कुछ नहीं होगा बेटा, रे थोड़ा सा पॉइंट में क्या जाएगा, चेंज होएगा, 5.5 से 6.5 आ जाएगा और थोड़ा सा और एसिडिक हो जाएगा। बोले सर लेमन जूस का क्या करें, लेमन जूस को पानी में मिलाओ, मतलब लेमन तो जूस है, एक काम करो पी जाओ, उसके पहले उसका कलर देखो, थोड़ा सा हल्का सा येलो रहता है, ठीक है। तो इसका अगर पीएच वैल्यू देखूं मैं तो 2.2 से 2.4 के आसपास रहता है, और ये स्ट्रॉन्ग एसिडिक रहता है। क्या रहता है, स्ट्रॉन्ग एसिडिक रहता है।
ठीक है, देखो कलरलेस एरेटेड ड्रिंक्स जो रहती है भैया, कलरलेस तो पहले ही बोल दिया तो कलरलेस ही रहेगा कलर, ठीक है। It is slightly acidic, 2.5 to 3.5 pH value रहती है और it is acidic, ठीक है, एसिडिक रहता है। चलो भाई कैरेट जूस का क्या करें भाई, कैरेट जूस होता है ऑरेंज कलर का, कैरेट भी तो ऑरेंज रहती है ना, तो 5.5 से 6.5 जो कि स्लाइटली आपका एसिडिक होता है, ठीक है। कॉफी क्या करेगा, कॉफी का कलर क्या होता है, बोले सर ब्राउन रहता है, मतलब बेटा ब्राउन भी लिख दें यहाँ पे, ब्लैक भी लिख दें, कोई दिक्कत, ठीक है। 5.0 के आसपास रहता है जो कि रहता है एसिडिक। चलो टमाटो जूस, ठीक है, टमाटो टमाटर जो भी बोलना बोल दो, ठीक है भैया, रेड कलर का ही होगा, तो 3.9 और 4.2 के आसपास रहता है। टमाटर में कौन सा रहता है, ऑक्सैलिक Acid रहता है, ठीक है। लेमन में कौन सा रहता है, सिट्रिक सिट्रिक Acid रहता है, ठीक है। ये भी पूछा जाता है आपसे कि क्या रहता है। टेप वाटर, ठीक है, टेप वाटर क्या होता है भैया, बोले सर 6.5 से 8.5 तक होता है, ठीक है। ये आपकी लोकेलिटी पर डिपेंड करता है। बेसिकली जो जनरल रहता है वो 6.5 के आसपास रहता है, स्लाइटली एसिडिक रहता है आपका पानी, ठीक है, 7 के नीचे रहता है, 7 मतलब नेचुरल, ठीक है। चलो अब अगर NaOH ले लूँ तो क्या करोगे बेटा, क्लियर रहेगा, और 13 से लेके 14 तक रहेगा इसका, तो ये क्या रहेगा, स्ट्रॉन्ग base रहेगा। फिर क्या करें बेटा, HCl ले लो, तो HCl क्या रहेगा, HCl हो जाएगा आपका 0 से 1 और स्ट्रॉन्ग एसिडिक रहेगा वो। चलो भैया एक्टिविटी नंबर 2.13 में कुछ सॉल्ट के नाम दे रखे थे, उनके फॉर्मूले दे रखे थे, ये देख लेना आप, ठीक है। चलो पोटेशियम सल्फेट के टू एस ओ फोर, ठीक है, sodium sulphate, calcium sulphate, magnesium sulphate, copper sulphate, sodium chloride, sodium nitrate, sodium carbonate, ammonium chloride, ये सब क्या है, थोड़े से फार्मूले दे रखे हैं आपको। फिर उसमें बोला कि किस Acid से मिलके और किस base से मिलके बना है, तो देखो भाई पोटेशियम जो सल्फेट है इसमें पोटेशियम तो रहेगा ही आपका, और सल्फेट है तो एस ओ फोर सल्फर भी रहेगा, तो क्या हो जाएगा ये सल्फ्यूरिक Acid से और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से मिलके बना होगा, ठीक है, मतलब इससे मिलेगा तो क्या बन जाएगा, Acid और base कौन कौन सा फॉर्म हो सकता है। बोले सोडियम सल्फेट, तो भैया H two S O four और एन ए ओ एच, ठीक है। कैल्शियम सल्फेट में कैल्शियम, ठीक है, और सल्फेट है तो भैया H two S O four sulphuric acid बनेगा सल्फेट से, और ओ एच है और कैल्शियम है तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। मैग्नीशियम सल्फेट, ठीक है, सल्फेट है तो फिर से सल्फ्यूरिक Acid बनेगा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। Copper sulphate, sulphuric acid, copper hydroxide बन जाएगा, ठीक है। सोडियम क्लोराइड, तो क्लोरीन है तो भैया क्लोरीन से तो एच सी एल बना था, एच सी एल बन गया, और आपका सोडियम से एन ए ओ एच बन जाएगा आपका, ठीक है। सोडियम नाइट्रेट, नाइट्रेट है तो बोले बेटा नाइट्रिक Acid बना दो इससे, और सोडियम हाइड्रोक्साइड बना दो। चलो भाई, सोडियम कार्बोनेट, कार्बोनिक Acid बन जाएगा H two C O three और सोडियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। बोले सर अमोनियम क्लोराइड का क्या करें? बेटा एक बार एच सी एल बना दे और अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना दे, बात खत्म। चलो भैया, मेटल और नॉन मेटल से कुछ इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज़ हम लोग देखने वाले हैं जो कि एग्जाम में आपको बड़े काम में आने वाली है। तो 3.8 activity है आपके पास में। बोले सर क्या करें पहले? तो मैंने बोला बेटा एक काम करो, मैग्नीशियम रिबन को लो और सल्फर पाउडर को लो, दोनों को बारी बारी से जलाओ, ठीक है। और उसके बाद में आप क्या करो, इसको पानी में मिलाओ, रेड और ब्लू लिटमस पेपर से चेक करो जरा कि क्या हो रहा है। बोले सर ठीक है चेक कर लेते हैं। चलो तो आपने क्या चेक करा? पहले बात तो बोले सर हमने जलाया, ठीक है, मैग्नीशियम को जलाया आपने तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाया, बोला ठीक है। फिर इस मैग्नीशियम ऑक्साइड को उठा के पानी में मिलाया तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड मिल गया, बोला ठीक ओके। फिर सल्फर को जलाया आपने तो सल्फर डाइऑक्साइड मिला और उसको पानी में मिलाया तो ठीक है सल्फरस ऑक्साइड मिल गया आपको, ठीक है। अब देखो जरा, ये जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड मिला है ये होता है बेसिक इन नेचर। काय में होता है? Basic in nature. तो जब बेसिक रहेगा तो आप क्या करोगे? बोले सर हम रेड लिटमस पेपर मिलाएंगे तो ब्लू कर देगा, मैंने ठीक है। और H two S O three जो बना आपका वो होगा एसिडिक इन नेचर। तो आप क्या करोगे? बोले सर हम ब्लू लिटमस पेपर डालेंगे पानी में तो ये रेड कर देगा, मतलब ठीक है, यही तो करना था आपको, ठीक है। तो आपने इससे ये जाना कि मेटल के जो ऑक्साइड बनते हैं वो क्या होते हैं, वो बेसिक रहते हैं नेचर में, और जो आपके नॉन मेटल के जो ऑक्साइड बनते हैं आपके वो नेचर में कैसे रहते हैं, एसिडिक रहते हैं। चलिए आगे बढ़े जाए, एक्टिविटी नंबर 3.9, ठीक है, 3.9 देख लेते हैं हम लोग कि भैया activity क्या बोल रही है आपको, ठीक है। अब आपको देखना है कि मेटल को अगर बर्न करा जाए तो उसमें कौन-कौन से कलर रहेंगे वो आपको देखना है, ठीक है। और फिर देखना है कि सोल्यूबल होते हैं पानी में। चलो भैया तो क्या किया जाए, इनको जलाया जाए? बोले सर हाँ जलाएं। ये पोटेशियम ये सोडियम, ठीक है, पोटेशियम और सोडियम को जलाने की ज़रूरत नहीं है, आपका हाथ में रख के खड़े हो जाओ इसको बाहर, ठीक है। जैसे ही एयर के कांटेक्ट में आया सोडियम क्या हो गया, गायब हो गया। उसके साथ में क्या हुआ, उसके साथ में आपका हाथ भी गायब हो गया बेटा। बोले क्यों? बोले ये हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, जैसे ही ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आएंगे ये दोनों, ठीक है, फटाफट जल जाएंगे, ठीक है। इसलिए क्या करना पड़ता है इनको, इनको ऑक्सीजन से प्रिवेंट करना पड़ता है। और प्रिवेंट करने के लिए क्या करें, बोले एक केरोसिन का ऑयल लाओ उसके डब्बे में रख दो इसको, ठीक है, तो ऑक्सीजन से रिएक्ट नहीं कर पाएगा। बोले ठीक है सर। चलो फिर क्या करते हैं, बोले sir magnesium, aluminium, zinc, lead और जो बाकी मेटल रहते हैं वो क्या करते हैं, नॉर्मल टेम्परेचर पे क्या करते हैं, ऑक्साइड की एक लेयर बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं, ऑक्साइड की लेयर बना लेते हैं, और वो ऑक्साइड की लेयर उनको प्रिवेंशन कर देती है किससे, फर्दर ऑक्सीडेशन से। बाद में उनका ऑक्सीडेशन नहीं हो पाता, मतलब नॉर्मल टेम्परेचर पे इनको रख दो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, मतलब वही कोई दिक्कत नहीं। बोले आयरन को क्या करें, बोले बेटा अगर आयरन अगर तुमने पूरा लिया है ठोस सॉलिड एकदम भयंकर वाला, तो बेटा ये तो बर्न होने नहीं वाला। बोले तो सर फिर क्या करें, बोले इसके छोटे छोटे टुकड़े कर दो और उसको जला दो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। मतलब ठीक है। बोले सर कॉपर का क्या सीन है, बोले कॉपर का ये सीन है कि भैया कॉपर तो बर्न नहीं होने वाला, ठीक है, लेकिन क्या होता है ये क्या कर देता है, अपने ऊपर एक कॉपर की लेयर बना लेता है ब्लैक कलर की, जिसको कॉपर ऑक्साइड बोलते हैं, ठीक है। अगर आप इसको गर्म करोगे तो एक लेयर बन जाएगी, जलेगा नहीं, लेकिन गर्म करने पर क्या हो जाएगी, एक लेयर इसके ऊपर बन जाएगी, सी यू ओ जिसको बोलते हैं कॉपर ऑक्साइड, प्रीवियस एक्टिविटीज में बताया गया है। चलो बोले सर सिल्वर और गोल्ड का क्या करूँ मैं, बेटा बोले सिल्वर और गोल्ड का कुछ भी मत करे, हाई टेम्परेचर पे भी नहीं चलने वाले ये। चलो आगे बढ़ा जाए। चलो भाई, तो बोले सर प्रोडक्ट क्या बना, इक्वेशन बता दो हमको। तो इक्वेशन है देखो, कॉपर को ऑक्सीजन से मिलाया कॉपर ऑक्साइड बनाया, एल्यूमिनियम को ऑक्सीजन से मिलाया एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनाया। बोले सर अगर इसको हम क्या करें, इसको पानी में मिला दिया जाए, किसमें मिला दिया जाए, पानी में मिला दिया जाए, तो सोडियम जो रहेगा पोटेशियम जो रहेगा वो पानी में मिल जाएगा, एकदम सोल्यूबल हो जाएगा। लेकिन अदर जो ऑक्साइड रहते हैं, ठीक है, अदर ऑक्साइड जो रहते हैं पानी में इनसोल्यूबल रहते हैं, पानी में क्या रहते हैं, इनसोल्यूबल रहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से ये है। आगे बढ़ जाते हैं। चलो भाई एक्टिविटी नंबर 3.10, 3.10 में क्या करना है आपको कि भैया कुछ मेटल ले लो आप जो प्रीवियस activity में आपने ली थी, और उसको कोल्ड वाटर से आप क्या करके दिखाओ, रिएक्ट करके दिखाओ। अगर कोल्ड वाटर से रिएक्ट नहीं हो तो फिर उसको थोड़ा सा क्या कर दो आप, थोड़ा सा गर्म कर लो, और गर्म से भी नहीं हो तो फिर क्या करो, स्टीम से करके देखो और हमको बताओ कि भैया रिएक्शन हो रही है कि नहीं हो रही है, हो रही है तो कैसी हो रही है और नहीं हो रही तो कैसी नहीं हो रही है, बताना आपको, ठीक है। तो ऑब्जर्वेशन में आपने क्या देखा, आपके ऑब्जर्वेशन में जैसे कि लिथियम है, सोडियम है और पोटेशियम है, जो कि मोस्ट रिएक्टिव, मोस्ट रिएक्टिव metals है, उसमें क्या होता है, ठीक है, जो ऑक्सीजन के रिएक्शन में आके होता है वही होता है। बोले क्या होता है, अगर कोल्ड वाटर में भी रख देंगे इनको तो क्या हो जाएगा, ये, ये भैया विगरसली रिएक्ट कर जाएँगे, केच फायर हो जाएँगे, जल जाएँगे, ठीक है, और हीट निकलेगी। क्या निकलेगी, हीट, मतलब हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो जाएगी आपकी, ठीक है। अब देखो कैल्शियम के साथ में क्या होता है, कैल्शियम क्या होता है, लेस वायलेंट होता है, ठीक है, और वो केज फायर नहीं कर पाता है। हीट तो निकलती है, ये भी क्या होती है, ये भी आपकी क्या होती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, लेकिन क्या होता है वो फूटता नहीं है, ठीक है। ये आपका सोडियम पोटेशियम क्या हो जाएगा, ये तो फूट जाएगा, ठीक है, ये फूटेगा नहीं। और कैल्शियम क्या करने लगेगा, जैसे हाइड्रोजन गैस निकली तो ये क्या करना पड़ेगा, ये वाटर में क्या करना पड़, क्या करने लगेगा, फ्लोट करने लगेगा, तैरने लगेगा, ठीक है। तो ये था। अब देखो मैग्नीशियम के साथ में क्या रहता है भाई साहब, मैग्नीशियम जो रहता है वो कोल्ड वाटर के साथ में थोड़ा सा स्लो रिएक्शन करती है, ठीक है। और बना क्या देगा ये, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन। अब इसमें भी हाइड्रोजन, तो ये भी क्या कर जाएगा, थोड़ा सा ये भी तैरने लगेगा, फ्लोट करने लगेगा वाटर सरफेस पे, ठीक है। अब बोले सर क्या है, बोले बेटा अगर एल्यूमिनियम लो, आयरन लो, जिंक लो, तो बेटा कोल्ड वाटर से तो रिएक्ट नहीं करने वाले हैं, मतलब ठीक है, और हॉट वाटर से भी नहीं करने वाले हैं, तो क्या करेंगे बोले, बोले बेटा स्टीम से कर जाएँगे। स्टीम बोले तो भाप आपकी, ठीक है, मतलब गैसियस फॉर्म में अगर पानी रहेगा तब ये क्या कर जाएँगे, रिएक्शन कर जाएँगे। तो एल्यूमिनियम की पानी से गैसियस फॉर्म में रिएक्शन करवा रहे हैं अपन, तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड बन गया और हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाती है, ठीक है। फिर एक्टिविटी नंबर आ गई दूसरी आपकी, बोले सर क्या करो कि मेटल का कुछ सैंपल ले लो, ठीक है, और उसको क्या करो, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक Acid के साथ में मिला दो आप, ठीक है, बाद में देखना आप क्या होता है, ठीक है। तो सिंपल ये तो सभी को पता है, अभी प्रीवियस activity में दो तीन activity में भी आ चुका है कि मेटल की अगर Acid से रिएक्शन कराएँगे तो सॉल्ट बनेगा और हाइड्रोजन गैस क्या होगी, निकलेगी। इसमें हमने पहले देखा था कि पॉप टेस्ट आपको करना पड़ती है हाइड्रोजन गैस के लिए, तो ये इसकी क्या है, कुछ रिएक्शन है, ठीक है। मेटल की अगर Acid से रिएक्शन करोगे तो सॉल्ट बनेगा और हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाएगी आप, ठीक है। और ठीक है, तो इसके बाद में क्या होता, बोले सर सारी इक्वेशन में सब क्या ऐसा ही होता है क्या, मतलब नहीं, क्यों नहीं, क्योंकि भैया नाइट्रिक Acid के साथ में जब आप रिएक्शन करोगे तो हाइड्रोजन गैस तो निकलने से रही। बोले क्यों, क्योंकि भैया ये जो एच एन ओ थ्री है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, स्ट्रॉन्ग वो भी, तो क्या होगा हाइड्रोजन गैस जब निकलती है तो इसको क्या कर देता है, ऑक्सीडाइज कर देता है और खुद के क्या बना देता है, ऑक्साइड्स बना देता है, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स बना देता है, ठीक है। इस प्रकार से ऑक्साइड बना, नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, इस प्रकार से क्या हो जाता है, ऑक्साइड बना देता है, ठीक है। तो क्या होता है, मैग्नीशियम और मैग्नीज, ठीक है, डाइल्यूट एच एन ओ थ्री के साथ में रिएक्शन करते हैं तो एच टू गैस को क्या कर देते हैं, इवॉल्व कर देते हैं, निकाल देते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से होता है। अब कौन सी ज़्यादा हाईली एक्सोथर्मिक रहेगी उसका एक ऑर्डर दे रखा है, मैग्नीशियम सबसे ज़्यादा, फिर एल्यूमिनियम, फिर जिंक और फिर आयरन, ठीक है।
और कॉपर के साथ में क्या रहता है कि कोई भी बबल आपको देखने को नहीं मिलती। अगर कॉपर से आप रिएक्शन कराओगे तो कोई भी बबल देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। टेम्परेचर में कोई भी चेंज नहीं आ-, आएगा आपका, ठीक है। मतलब इसका मतलब क्या कि it does not react with dilute HCl, dilute HCl के साथ में कॉपर रिएक्शन नहीं करेगा आपका। चलिए ठीक है, तो ये activity आपकी सारी खत्म होती है और इसके बाद में चैप्टर नंबर 4 की कुछ activity हम लोग देखने वाले हैं, वो नेक्स्ट लेक्चर में आपको देखने को मिलेगी। अभी के लिए इतना ही।